दोस्तों आज 22 जनवरी है एंड आज का दिन सभी भारतवासियों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। आज के दिन अयोध्या में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का दिवस है एंड अपने आप में सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन भी जाता है। साथ ही साथ आप नोटिस कर पाओगे कि हमारे प्रधानमंत्री जी एंड बहुत सारे जो गेस्ट हैं वो यहाँ पर इस पर्टिकुलर सेरेमनी को आज अटेंड करेंगे, जो कि आज बारह बज के बीस मिनट में यहाँ पे स्टार्ट होने जा रही है। तो आप सभी को डेफिनेटली सभी को बहुत ही ज़्यादा उत्साह के साथ इस पर्टिकुलर दिवस को यहाँ पे मनाया जा रहा है। दूसरी अगर हम बात करें द हिंदू की हेडलाइंस की, तो यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे कि मणिपुर का जो मुद्दा काफ़ी टाइम से चल रहा है अभी भी वो ख़त्म नहीं हुआ है। यहाँ पर भी पिछले दिनों के अंदर हमें देखने को मिला है कुछ लोगों की यहाँ पे डेथ हमें देखने को मिली है, कुछ लोगों को यहाँ पे मारा गया है। इवन ऐसा भी बोला गया है कि सेंट्रल फोर्सेस के द्वारा भी कुछ यहाँ पे इनजस्टिस भी यहाँ पे देखने को मिला है, ऐसा यहाँ पे मणिपुर के सीएम के द्वारा ही बोला जा रहा है। बहुत सारे एमएलए ऐसा सोच रहे हैं कि वो रिजाइन कर दें क्योंकि सिचुएशन अभी भी कंट्रोल के अंदर नहीं है, तो प्रधानमंत्री के साथ मिलने का प्लान कर रहे हैं ताकि मिलकर डिसाइड किया जा पाए कि मणिपुर का सिचुएशन क्यों नहीं सुलझ पा रहा एंड कैसे इसको सुलझाया जा पाए। तो दोस्तों डेट है आज की 22 जनवरी 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमें डिस्कस करना है that is with regards to GIB, that is great Indian bustard. देखिए हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है ना वो अलग-अलग तरह के प्लान लाती है कि कैसे हम यहाँ पे इनको सेव कर सकते हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को, पर कुछ ना कुछ इश्यूज उसमें रहते हैं। तो यहाँ पर आपकी जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने यहाँ पे सेंटर से पूछा है कि आप भैया अपने क्लियर प्लान बताइए कि आप कैसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को सेव करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एक तरह से हमें इस बर्ड स्पीशीज को प्रिजर्व भी करना है, दूसरी तरफ हम पता क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि सोलर पावर के माध्यम से ना अपने एनवायरनमेंट को कंजर्व कर पाएँ। पर जब हम ये सारी चीज़ें करते हैं उससे कहीं ना कहीं इनके ऊपर इम्पैक्ट आता है। मैं समझाऊंगा कैसे, पर थोड़ा सा हमें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में पढ़ लेना चाहिए। पहली बात तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है क्या, ये राजस्थान का स्टेट बर्ड है। ये ज़्यादातर आपको राजस्थान, गुजरात उसी एरिया में मेजरली आपको देखने को मिल जाएगा। एक्चुअल में ना देखो, जब हम बात करते हैं, जैसे आप इसकी पिक्चर से भी आप नोटिस कर पाओगे, ये आपको काफ़ी हद तक ऑस्ट्रिच की तरह देखने को मिलता है, पर है नहीं वो, मतलब उससे काफ़ी डिफरेंट है। और उसी तरह से आप नोटिस कर पाओगे this is among the heaviest of the flying birds, काफ़ी हैवी ये यहाँ पे होता है। आपको मेजरली ये ग्रासलैंड्स के अंदर देखने को मिलेगा। जैसे मैंने आपको बताया ना, राजस्थान हो गया, गुजरात वाला एरिया वहां पर मेजरली है, तो एरिड सेमी एरिड रीजन्स के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। ग्रासलैंड्स की ना ये सिचुएशन बताता है। अगर मान लो आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड वहां पे देखने को मिल रहे हैं, इसका मतलब कि वहां पर जो ग्रासलैंड इकोसिस्टम है वो अच्छे से वर्क कर रहा है। आजकल देखो काफ़ी ज़्यादा इसकी एक्सटिंक्शन हमें देखने को मिल रही हैं, तो 90% रेंज जिसमें ये देखना को मिलता था अब उसमें नहीं देखने को मिलता। आपको मेजरली ये राजस्थान और गुजरात में ही आज देखने को मिलता है। कुछ और एरियाज भी हैं पर वहां पर तादाद बहुत ज़्यादा कम है। मेजर प्रपोर्शन कहाँ पर है, राजस्थान का जो डेजर्ट नेशनल पार्क है वहां तक मेजरली आपको देखने को मिल जाएगा। इतनी कम पॉपुलेशन इसकी हो चुकी है कि इसको आईयूसीएन स्टेटस के अंदर क्रिटिकली एंडेंजर्ड का दर्जा यहाँ पे दिया गया है। बाकी डेफिनेटली आपका जो साइट्स है या सीएमएस है वहाँ पर अपेंडिक्स वन के अंदर ही और डब्ल्यूपीए के अंदर भी आपको शेड्यूल वन में आपको ये देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंटर्स थे रिगार्डिंग ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो आपको पता होने चाहिए थे। अब आपको ये जानना है कि आखिर इनको थ्रेट क्या है। देखो एक्चुअल में ना इनकी जो विजन है वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं होती, इस वजह से ना अगर जैसे केबल्स वगैरह हैं, पावर लाइंस हैं, तो उनके साथ ये टकरा कर इनकी यहाँ पे डेथ हो जाती है जब ये केबल्स वगैरह के साथ कोलाइड करते हैं। इसीलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि इनको अंडरग्राउंड यहाँ पे बनाया जाए। तो बहुत सारे इस तरह से प्रोजेक्ट्स हमारे चल भी रहे हैं, जैसे एक हमारा है प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये यहाँ पे राजस्थान की सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है ताकि जो ब्रीडिंग इनक्लोजर्स हैं उनको कंस्ट्रक्ट किया जाए। ब्रीडिंग इनक्लोजर्स क्या होते हैं? देखो ब्रीडिंग इनक्लोजर उस एरिया को बोलते हैं, उस रीजन को बोलते हैं जो इनके प्रजनन के लिए सही होता है, ठीक है ना, उसको यहाँ पे बताया जाता है। ऑन द अदर हैंड एक great Indian bustard species recovery programme भी है जो कि wild life institute of India और साथ ही साथ राजस्थान का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ये मिलकर इस तरह ब्रीडिंग सेंटर्स को यहाँ पे बना रहा है, ठीक है ना। तो डेफिनेटली ग्रासलैंड इकोसिस्टम के ये एक तरह से फ्लैगशिप स्पीशीज हैं, तो इनको प्रोटेक्ट करना हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इवन देखो यूपीएससी भी इस बात को रिकॉग्नाइज करती है एंड आई थिंक दो हज़ार बीस के अंदर मोस्ट प्रॉब्ली ये क्वेश्चन था, दो हज़ार बीस या इक्कीस दोनों में से एक साल में ये क्वेश्चन पूछा गया इंडिया के डेजर्ट नेशनल पार्क के रिगार्डिंग। मैं चाहता हूँ कि एक बार वीडियो आप लोग ना सब पॉज करो और एक बार ट्राई ज़रूर करो और कमेंट्स में मुझे बताओ भी कि आपके हिसाब से इसका आंसर क्या है। देखो क्या पूछा इसमें डेजर्ट नेशनल पार्क के रिगार्डिंग। देखो एक तो आप ना तीसरी स्टेटमेंट तो आप पक्का ही पक्का ठीक कर सकते हो कि this is one of the natural habitats of great Indian bustard. Sir ये तो हमने अभी पढ़ा, तो तीसरी स्टेटमेंट तो आपकी बिल्कुल ठीक है। दरअसल में क्या है ना, आपका डेजर्ट नेशनल पार्क आपके राजस्थान में ही है, जैसे आपका जो जैसलमेर वाला एरिया हो गया, आपका बाड़मेर वाला एरिया हो गया, इन डिस्ट्रिक्ट्स में आपको इनके इन टाउन्स के आसपास आपको ये देखने को मिलता है। काफी अपने आप में ना बहुत बड़ा नेशनल पार्क है ये, लगभग तीन हजार किलोमीटर स्क्वायर से भी ज्यादा का एरिया यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये ना एक्चुअली एरिया तो है, पर यहाँ पर इस पर्टिकुलर रीजन में आपको थोड़ी बहुत ह्यूमन पॉपुलेशन भी देखने को मिल जाएगी। तो ये जो सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है कि कोई ह्यूमन हैबिटेशन नहीं है, ये अपने आप में गलत है। और पहला स्टेटमेंट मैंने आपको बता ही दिया कि पहला स्टेटमेंट यहाँ पे ठीक है। कुछ छोटे-छोटे बहुत ना लगभग सत्तर से भी ज्यादा छोटे-छोटे विलेजेस आपको इस नेशनल पार्क के अंदर देखने को मिल जाएंगे। बहुत छोटे-छोटे विलेजेस है, बहुत कम लोग वहां पे रहते हैं, बट रहते जरूर हैं। ये बातें आपको यहाँ पता होनी चाहिए। तो इस वजह से इसका आंसर बनेगा option number C, one and three only. तो डायरेक्टली जीबी के बारे में नहीं पूछा, बट उन्होंने यहाँ पे डेजर्ट नेशनल पार्क के बारे में यूपीएससी ने पूछ लिया था। आगे बढ़े उससे पहले एक छोटे से इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। दोस्तों हमारा टाइप टेन टू पॉइंट ओ जो बैच है वो आज से स्टार्ट होने जा रहा है, यानी कि बाईस जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। आप डेफिनेटली इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ पर इस पर्टिकुलर कोर्स के माध्यम से ना जितनी भी आपकी रिक्वायरमेंट्स है यूपीएससी को क्रैक करने के लिए, चाहे आपकी वो फाउंडेशन क्लासेस हों, आपकी सी सेट की क्लासेस हों, एंड जितने भी कंपोनेंट्स आपको रिक्वायर्ड होते हैं इस एग्जाम को अच्छे से क्लियर करने के लिए, वो सारे के सारे यहाँ पर कवर्ड हैं, ताकि आप बहुत अच्छे से इस यूपीएससी एग्जाम को समझ पाओ, उसकी डिमांड्स को समझ पाओ एंड आपको पढ़ाया भी उस हिसाब से जाएगा। डेफिनेटली आपकी जो क्लासेस होंगी वो लाइव होंगी एंड लाइव के बाद आप इनकी रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी आप डेफिनेटली देख सकते हो इन केस आप इनको मिस कर देते हो। तो पहले तीन दिन यानी कि 22, 23 और 24 जनवरी को ये यहाँ पर फ्री क्लासेस आपके लिए प्रोवाइड करी जा रही हैं। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं इसका लिंक एंड वहाँ से इस कोर्स के अंदर एनरोल भी कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Alliance for global good, gender equity and equality. देखिए जेंडर इक्विटी एंड इक्वालिटी तो आप समझते होंगे, है कि नहीं? तो यहाँ पर ना एक्चुअल में अगर आप नोटिस करो, पिछले साल ना हमने जी ट्वेंटी कंडक्ट कराया इंडिया के अंदर, नई दिल्ली के अंदर आपने जानते होंगे जी ट्वेंटी के यहाँ पे कंडक्ट हुआ और भी पार्ट्स के अंदर कंडक्ट हुआ। उस टाइम के ऊपर भी हमने बात करी कि यार देखो महिलाओं का ना कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है और हम ना बेसिकली क्या चाहते हैं कि महिलाएं आगे आएं, जिसको बोलते हैं ना वुमेन लेड डेवलपमेंट की बात करते हैं। बिल्कुल ठीक बात है। अब इंडिया ने डेफिनेटली इस चीज़ को हमेशा एंडोर्स किया है। अब यहाँ पर आप जानते हो कि आज के समय वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो कि आपका स्विट्जरलैंड के अंदर आपको देखने को मिलता है, वहां पर क्या चल रहा है? वहां पर चल रहा था डावोस डायलॉग, तो एनुअल मीटिंग चल रही थी। उसके अंतर्गत ना ये अलायंस अनाउंस हुआ, alliance for global good, gender equity and equality. क्या काम होगा इसका? देखो इसका जो इंडिया ने कमिटमेंट करी थी ना वुमेन लेड डेवलपमेंट की, उसी को हम एक तरह से और भी आगे लेके जा रहे हैं। यहाँ पर ग्लोबली जो भी बेस्ट प्रैक्टिसेस चल रही हैं इस सेक्टर के अंदर, जैसे वुमेन हेल्थ हो गया, वुमेन एजुकेशन, वुमेन एंटरप्राइज हो गया, इसके अंदर जो भी बेस्ट प्रैक्टिसेस होंगी वो एक दूसरे के साथ शेयर करी जाएंगी। इन्वेस्टमेंट हो गया, नॉलेज शेयरिंग हो गया, तो जेंडर इक्विटी एंड इक्वालिटी को प्रमोट करने के लिए जो भी चीज़ें करी जा सकती है ना, उन सबको यहाँ पे प्रमोट किया जाएगा। अब ध्यान रखिएगा इसका नेटवर्क पार्टनर कौन है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही है। और इंस्टीट्यूशनल पार्टनर कौन है? दैट इज आपका इन्वेस्ट इंडिया। अब आप सोचेंगे सर ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और इन्वेस्ट इंडिया क्या चीज़ है? देखो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम तो बहुत बार डिस्कस किया हमने कि 1971 के अंदर इसको एस्टेब्लिश किया गया as a not profit organisation. मैं आपको समझाता हूँ। देखो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अंदर पता क्या होता है, हर साल आपके वर्ल्ड लीडर्स मिलते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सारे गवर्नमेंट से हों। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे प्रधानमंत्री जी कई भी कई बार जाते हैं, हमारी गवर्नमेंट जाती है, यूएस के प्रेसिडेंट कई बार जाते हैं, उसके साथ ही साथ बहुत सारे आपके बॉलीवुड एक्टर्स वगैरह भी जाते हैं, आपके इंडस्ट्रियलिस्ट भी जाते हैं, ठीक है ना, जैसे मुकेश अंबानी जी भी गए थे पहले, आप दीपिका पादुकोण भी गई थी, यूट्यूब वाले भी जाते हैं बहुत सारे। तो इस तरह से ना मतलब it is a kind of what public private cooperation है, international organisation for public private cooperation. ध्यान रखना ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। Very very important point, this is what a public private cooperation. तो यहाँ पर अलग अलग चीज़ों के लिए जो भी हम स्टेप्स ले सकते हैं उनको यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। ऑन द कॉन्ट्ररी जब मैं बात करता हूँ इंस्टीट्यूशनल पार्टनर की, वो क्या है? Invest India. इन्वेस्ट इंडिया क्या है? ये एक इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी है। क्या मतलब इस चीज़ का? देखो मान लो कोई इन्वेस्टर है, वो इंडिया में कुछ अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, तो एक तरह से उस इन्वेस्टमेंट को कैसे गाइड किया जाए, कैसे उसको एडवाइस किया जाए, उसको कैसे इन्वेस्टमेंट को ऐसे फैसिलिटेट किया जाए ताकि उस इन्वेस्टर को इंडिया में इन्वेस्ट करने में आसानी हो, वो सारी चीज़ें कौन देखता है, वो कौन सी एजेंसी है, दैट इज़ इन्वेस्ट इंडिया, ठीक है ना। तो ग्लोबल इन्वेस्टर्स हो गया या डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स हो गया, उनके लिए वन स्टॉप सोल्यूशन ऑफर करता है। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए। पिछले साल भी जब हमने यहाँ पे जी ट्वेंटी कराया तो बिजनेस ट्वेंटी हो गया, वुमेन ट्वेंटी हो गया, जी ट्वेंटी एम्पावर, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। अब आप लोग सोचोगे सर जी ट्वेंटी एम्पावर क्या है? देखो यहाँ पर भी हमने वुमेन की ही बात करी, वुमेन लीडरशिप, वुमेन एम्पावरमेंट की बात करी, तो वहीं से नाम आया जी ट्वेंटी एम्पावर, ठीक है ना, उनकी एम्पावरमेंट के रिगार्डिंग। तो फाउंडेशनल सपोर्ट आपका C I I, centre for women leadership और साथ ही साथ जो आपकी एन जी ओ है Bill and Melinda Gates Foundation, वो भी यहाँ पर इसको फाउंडेशनल सपोर्ट यहाँ पर दे रही है। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे alliance for global good, gender equity and equality के बारे में आपको जानने चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं G seventy seven third south summit in Uganda. देखो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स के हैं वो यहाँ पर इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं G seventy seven and China in Kampala Uganda के अंदर, ठीक है। ये समिट है बेसिकली एक थर्ड साउथ समिट है यहाँ, जैसे आप यहाँ पे देख भी सकते हो। अब एक्चुअली ना पहले तो आप ये समझो कि ग्लोबल साउथ क्या होता है। देखो जब हम बात करते हैं ना, जैसे पूरी दुनिया की अगर हम बात करें तो आप नोटिस करोगे कि दुनिया के जो ज़्यादातर डेवलप्ड नेशंस है ना वो आपके नदर्न साइड पे देखने को मिलेंगे। जैसे आपका यूएसए हो गया, आपका कनाडा इधर मिल जाएगा, आपकी वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी, कुछ और कंट्रीज़ इधर देखने को मिल जाएंगी। और ज़्यादातर आपकी जो कंट्रीज़ हैं वो आपके नीचे जो सदर्न साइड में है वो आपकी कंट्रीज़ क्या हैं, वो ज़्यादातर लेस डेवलप्ड है, डेवलपिंग है या लेस डेवलप्ड है, ठीक है ना। तो ये बात तो चलो ठीक है, पर आप मुझे बोलोगे सर नहीं ऐसा नहीं है, जैसे यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड है तो ऑस्ट्रेलिया तो डेवलप्ड है सर, हाँ बिल्कुल, और on the other hand India तो नॉर्थ में आता है, पर इंडिया तो थोड़ा उतना मतलब हम डेवलपिंग है अभी, अभी डेवलप्ड तो हम बने नहीं है, बिल्कुल ठीक बात है। देखो नॉर्मली ना जब हम बात करते हैं ग्लोबल साउथ की तो आपको ध्यान में रखना ये एक इकोनॉमिक टर्म है। कहने का मतलब क्या, ये दर्शाता है वो देशों को जो अभी डेवलपिंग है, लेस डेवलप्ड है और अंडर डेवलप्ड है। बेसिकली कहने का मेरा पॉइंट है कि ज़्यादातर जो कंट्रीज़ है ना ग्लोबल साउथ की, वो सदर्न साइड में आती है। मैं ये नहीं कह रहा कि सारी कंट्रीज़ उसी में आती है, नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ इंडिया की, तो इंडिया जोग्राफिकली तो नॉर्थ में आता है, पर हम ग्लोबल साउथ के साथ हैं, ठीक है ना, क्योंकि इंडिया अभी डेवलपिंग कंट्री है, इंडिया डेवलप्ड यहाँ पे नहीं बना है। तो जो साउथ साउथ कॉपरेशन का मतलब ये ना कि इन्हीं जो कंट्रीज़ हैं, जो ग्लोबल साउथ की कंट्रीज़ हैं, जो डेवलपिंग, लेस डेवलप्ड या फिर अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वो आपस में कॉपरेट करें। तो ध्यान रखना ग्लोबल साउथ क्या है, एक इकोनॉमिक टर्म है, ठीक है। अब जैसे इंडिया ने देखो वसुधैव कुटुंबकम की हम बात करते हैं, that is the world is one family, उसी के लाइंस के ऊपर आपको ये जी सेवेंटी सेवन का थर्ड साउथ समिट भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब एक्चुअली थोड़ा समझो कि G seventy seven and China हम इसको ऐसा क्यों बोलते हैं। देखो जब ना इसका फॉर्मेशन हुआ तो उसके अंदर 77 कंट्रीज थी, ठीक है। तो क्या सर आज भी 77 कंट्रीज हैं? नहीं, देखो आज के समय तो यहाँ पे टोटल 134 कंट्रीज मिल, आपको देखने को मिलती हैं, पर हम इसको नाम अभी भी जी सेवेंटी सेवन ही लिखते हैं। चाइना क्यों अलग से लिखते हैं? देखो चाइना ना इस ग्रुप का पार्ट नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, पर इनडायरेक्टली ना वो इनके साथ ही है, मतलब इनके साथ जो मीटिंग वगैरह होती है इसके साथ वो पार्टिसिपेट करता है, इसीलिए इस ग्रुप का नाम क्या है, जी सेवेंटी सेवन एंड चाइना, ठीक है। ओरिजिनल नेम को हमें अभी भी यहाँ पे रिटेन किया हुआ है, ऑल दो मेंबर भले ही 134 होंगे होंगे पर हम इसको बोलते हैं जी सेवेंटी सेवन ही है। इसकी एनुअल मीटिंग आप देख सकते हो यूएन न्यूयॉर्क के अंदर होती है और India was the first nation जो कि इसकी पहली, अ, जी सेवेंटी सेवन के ऊपर प्रिसाइड किया गया था। कब हुआ था सर इसका फॉर्मेशन? इसका फॉर्मेशन 1964 जिनेवा के अंदर हुआ था। दरअसल में यहाँ पर United Nation Conference on Trade and Development इसका सेशन चल रहा था, उस सेशन के टाइम के ऊपर ज्वाइंट डिक्लेरेशन साइन हुई, उसके माध्यम से ये हमें देखने को मिल जाता है। डेवलपिंग कंट्रीज़ का ये सबसे बड़ा इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, तो ये भी आपको अब यहाँ पे पता होना चाहिए। एक चार्टर ऑफ अल्जायर्स है, ठीक है, उसके द्वारा यहाँ पे गाइड किया जाता है। एंड पर्पस आप समझ गए होंगे किस तरह से साउथ साउथ कोऑपरेशन को हम यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, एक दूसरे के इकोनॉमिक इंटरेस्ट के साथ अलाइन होते हुए, ताकि सब मिलकर आपस में डेवलप कर पाएँ। यही यहाँ पे इसका फोकस देखने को मिलता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है रिगार्डिंग गैंगेटिक डॉल्फिन। अभी रिसेंटली एक गैंगेटिक डॉल्फिन को यहाँ पे रेस्क्यू किया गया by forest officials in Odisha from a river. अब थोड़ा इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो ये आपको पिक्चर में यहाँ पे देखने को मिलेगी गैंगेटिक डॉल्फिन। दरअसल में ना यहाँ पर ये ब्लाइंड होती हैं, ठीक है। अब जब अपने मान लो किसी को हंट करना है, किसी फिश को हंट करना है, तो वहां पर क्या होता है, वो अल्ट्रासाउंड की मदद से ना, अल्ट्रासोनिक साउंड की मदद से उनको एमिट करती हैं और जब किसी चीज को टकराती हैं उस हिसाब से वो हंट करती हैं, ठीक है ना। बेसिकली इसकी मदद से, अल्ट्रासोनिक साउंड की मदद से ये अपने दिमाग के अंदर एक चित्र बनाती है कि सामने कहाँ पर कोई फिश होगी, कहाँ पर सामने कोई प्रे होगा। अब ये जब जो आवाज करती है ना, जब ये ब्रीथ करती हैं तो सू सू ऐसे करके सू ऐसे करके आवाज आती है। इस वजह से इनको ना दूसरे नामों से, जैसे सू सू, सूस, शूशक, सोचो, इन नामों से भी यहाँ पे जाना जाता है। इनका साइंटिफिक नाम क्या है? प्लेंटिस्टा गैंगेटिका, ठीक है ना। इनको यहाँ पे national aquatic animal of India की तरह भी यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया गया है। कहाँ पर रहती हैं ये? ये आपको फ्रेश वाटर के अंदर देखने को मिलेगी। देखो अगर ये आपको कहीं पे नहीं मिल रही ना, मतलब जिस जगह पे मिलनी चाहिए, इसका मतलब वहाँ पे पानी फ्रेश नहीं है, ठीक है ना। तो फ्रेश वाटर के ऊपर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, आपको रिवर के डीपर सेक्शन में यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं, जैसे गंगेस, ब्रह्मपुत्रा, मेघना हो गया, ठीक है ना। उसी तरह से बहुत सारा आपका और एरिया में भी आपको ये इनकी रेंज हिस्टोरिकली एक्सटेंड करती थी, पर आजकल के समय के ऊपर ना ये मेजरली आपको गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज में ही देखने को मिलती हैं, बाकी जगह के ऊपर ये एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। तो मेजरली आपकी गंगा और ट्रिब्यूटरीज ही आप यहाँ पे इंपॉर्टेंट ध्यान में रखिएगा। ये इसको टाइगर ऑफ द गैंजेस के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि एक तरह से ना बिल्कुल टॉप प्रेडेटर है, सबसे टॉप के ऊपर यही आती है। जैसे टाइगर आपका नॉर्मली आता है, उसी तरह से गैंजेस के अंदर ये टॉप प्रेडेटर आपको यहीं देखने को मिल जाएंगी। इक्वल क्वेश्चन मैंने आपको समझा ही दिया कि कैसे ये अल्ट्रासोनिक साउंड की मदद से एक तरह से हंट करने की कोशिश यहाँ पे करती है।
आईयूसीएन के अंदर इनका स्टेटस है क्या, इंडेंजर्ड, और बाकी शेड्यूल वन के अंदर और साइट्स में अपेंडिक्स वन में देखने को मिल जाएंगी। कुछ थ्रेट्स भी हैं इनके, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप डैम्स बना रहे हो, बराज बना रहे हो, उस वजह से कहीं ना कहीं पानी का जो फ्लो होता है ना वो ऊपर नीचे हो जाता है एंड अकॉर्डिंगली इनको इश्यूज आते हैं। साथ ही साथ इनको ऑयल और मीट के लिए हंट किया जाता है, पोल्यूशन का इनके ऊपर इंपैक्ट आता है, एंड बोट ट्रैफिक हो गया, ड्रेजिंग, अंडर वाटर नॉइस, जो भी आप पानी के अंदर कुछ ह्यूमन एक्टिविटी कर रहे हो ना, उसका इनके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा ही आएगा। पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को हमने प्रोजेक्ट गंगेटिक डॉल्फिन लॉन्च किया था ताकि इनको यहाँ पर हम कंजर्व और प्रोटेक्ट कर पाएं। कुछ और भी फ्रेश वाटर डॉल्फिन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। एक जैसे होती हैं अमेज़न रिवर डॉल्फिन। अब इसका क्या मतलब हुआ, अरे अमेज़न रिवर में जो मिलेंगी उनको यहाँ पे ये बोला जाता है। ये इनको दूसरे नाम जैसे पिंक रिवर डॉल्फिन या बोटो के नाम से भी जाना जाता है। आपको कोलंबिया, वेनेजुएला उन रिवर्स में आपको देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर एंडेंजर्ड यहाँ पे इनका आईयूसीएन स्टेटस है। ऑन द अदर हैंड अगर मैं बात करूं इंडस रिवर डॉल्फिन की, तो ये आपको ना जो इंडस रिवर है, जैसे पाकिस्तान के अंदर जो एरिया है और इंडिया में आपका जो ब्यास रिवर है, ब्यास भी तो इंडस का ही एक ट्रिब्यूटरी है ना, वहां पर आपको देखने को मिल जाती हैं। इनको लोकली भूलन के नाम से जाना जाता है। इनका आईयूसीएन स्टेटस भी एंडेंजर्ड ही है। एक यांगसे रिवर डॉल्फिन हुआ करती थी, यांगसे रिवर ऑफ चाइना के अंदर, जिसको अभी रिसेंटली एक्सटिंक्ट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया। एक इरावती डॉल्फिन के बारे में भी आप जानते होंगे, इनका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। आपको चिलिका लेक और सॉल्ट वाटर जो होते हैं ना, सॉल्टी सॉल्ट वाटर, वहां पर आपको देखने को मिल जाएंगी, जैसे गाहिर माथा वाला एरिया हो गया। तो यहाँ पर ये कुछ पॉइंटर्स थे बाकी डॉल्फिन्स के बारे में भी जो आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट हम टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, it is awareness programme on EVMs and VVPAT. देखो दरअसल में एक बात समझो, आप लोग भी जैसे अभी दो हज़ार चौबीस में, मतलब आप पता नहीं आप में से ज़्यादातर लोग आई थिंक अठारह प्लस तो होंगे ही, तो आप भी वोट डालोगे दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन अभी आने वाले हैं लोकसभा के, उसके अंदर ना ईवीएम्स के लोग ना फिर से एक थोड़ी सी क्वेश्चन मार्क उठ गए हैं कि क्या ईवीएम ठीक है, क्या ईवीएम को हैक किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर ना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या कर रहा है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ना इन सभी चीज़ों के रिगार्डिंग अवेयरनेस स्प्रेड कर रहा है कि यार नहीं, ये सारी चीज़ें ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो सारी चीज़ें वो सारी चीज़ें। तो anyways coming back to the point, जब मैं बात करता हूँ ना, यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की, तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ना दरअसल दो हिस्से होते हैं। ये वाला हिस्सा देखो, ये वाला देख पा रहे हो, हाँ जी सर, इसको बोलते हैं कंट्रोल यूनिट, ठीक है। और ये जो सर बीच में लगा हुआ है ये क्या है, अरे इसी पे तो वोट डालते हो, दिस इज बैलेटिंग यूनिट, जिसपे बैलेट आप मतलब वोट डालते हो, ठीक है। इसमें ना बैलेट यूनिट के ऊपर सारे नाम लिखे होते हैं कि ऐसे ऐसे ये पार्टी, ये, ये पार्टी का सिंबल, इस तरह से। आखिरी में नोटा लिखा होता है, नन ऑफ द अबव, अगर आपने किसी को नहीं डालना, कोई पसंद नहीं है आपको इनमें से। तो यहाँ पर ये बैलोटिंग यूनिट आपके सामने होता है और ये जो आपका कंट्रोल यूनिट होता है ये किसके पास होता है, ये आपका जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है उसके पास में होता है, ठीक है ना। एक बार वो आपको वेरिफिकेशन चेक करेंगे कि हाँ आप ही पर्सन हो, अकॉर्डिंगली आप फिर यहाँ पे जाओगे इस बैलेट यूनिट के सामने और जिसको भी आपको वोट डालनी है उसको डाल पाओगे। गेटिंग इट? तो कंट्रोल यूनिट और ये जो ईवीएम है ना, इनको एक केबल से कनेक्ट किया जाता है, ठीक है सर। ये बात तो समझ आ गई कैसे हम वोट डालते हैं। ये साथ में तीसरी चीज क्या है, अरे ये होती है वीवीपैट।
सर ये क्या चीज़ है अब? This is voter verifiable paper audit trail. मैं आपको समझाता हूँ। जब ना आप नो, आपने मान लो किसी को यहाँ पे वोट डाल दिया, एग्जाम्पल कोई भी पांचवें नंबर के कैंडिडेट को मान लो आपने यहाँ पे वोट डाल दिया, तो पांचवें नंबर वाले कैंडिडेट का कौन सी पार्टी थी, आपका किसको वोट गया, वो आपको यहाँ पे कुछ सेकंड के लिए दिखता है, ठीक है ना। एक स्लिप आती है बेसिकली जहां पर सीरियल नंबर, नाम और उस सिंबल उस कैंडिडेट का, वो सारे आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ये पॉइंटर्स आपको पता होने चाहिए। दरअसल में वीवीपैट को बाद में इंट्रोड्यूस किया गया था ताकि हम और भी मतलब ट्रांसपेरेंसी लेके आ पाए कि आपका वोट उसी को जा रहा है जिसको आपने डाला है। ऐसा नहीं कि वोट इसको डाला पर गया किसी और को, नहीं, जिसको आप वोट डाल रहे हो वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अकॉर्डिंगली आप उसी टाइम के ऊपर उसको, अ, वो भी कर सकते हो, उसको वेरीफाई भी कर सकते हो कि हाँ यार मेरा वोट सही बंदे को ही गया है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो इस तरह से ये क्या कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे 31 स्टेट्स और यूटीज के अंदर 613 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर इस तरह का अवेयरनेस कैंपेन यहाँ पे चलाया जा रहा है ताकि इलेक्शन से पहले प्रॉपर यहाँ पे अवेयरनेस हो लोगों के रिगार्डिंग, ठीक है, लोगों को इनके रिगार्डिंग। ईवीएम का जैसे मैंने आपको बता ही दिया, इसके दो पार्ट्स होते हैं, ठीक है। एंड साथ ही साथ अगर हम बात करें 1982 के केरला इलेक्शंस के अंदर ना पहली बार ईवीएम को पायलट बेसिस के ऊपर यूज किया गया था। बाद में 2004 इलेक्शन जो लोकसभा के हुए थे वो तो ईवीएम्स के ही हो रहे हैं, उसके बाद से डेफिनेटली ईवीएम्स ही यहाँ पे चलते हुए हमें देखने को मिल जाएंगे। Representation of people act RPA के सेक्शन 61 ए यहाँ पे इंक्लूड किया गया था, जहां पर ईसीआई को एम्पावर किया गया ईवीएम्स को यूज करने के लिए। कौन इनको बनाता है? देखो इनको बनाया जाता है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बीईएल के द्वारा, जो कि एक डिफेंस पीएसयू है, और साथ ही साथ ईसीआईएल, ईसीआईएल क्या है आपका? Electronics corporation of India limited, ये भी एक पीएसयू ही है जो आपकी डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंतर्गत आती है, ठीक है ना। तो इस तरह से ये लोग मिलकर ईवीएम को यहाँ पे बताते हैं। मैंने जो आपको बता रहा था वीवीपैट जो तीसरी वाली मशीन थी, ये क्या है? ये ईवीएम के साथ ही अटैच होता है। यहाँ पर एक पेपर स्लिप आती है जहां पर सारा डेटा वगैरह होता है, किसने किसको यहाँ पे, मतलब किसने किसने को नहीं, आपने जिसको जिसको वोट डाला उसका नाम, ठीक है, उसका सीरियल नंबर और उसका सिंबल आपके सामने यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सात सेकंड्स के लिए विजिबल रहता है ट्रांसपेरेंट विंडो को, फिर उसके बाद ऑटोमेटिकली वो कट हो जाता है एंड ड्रॉप इन हो जाता है वो जो प्रिंटेड स्लिप होती है। इसको पहली बार 2013 के अंदर यूज किया गया था। इसको सिर्फ पोलिंग ऑफिसर्स ही एक्सेस कर सकते हैं, बाकी 2019 के लोकसभा इलेक्शंस के अंदर इसको ऑल इंडिया लेवल के ऊपर भी यूज किया गया। एक्चुअली ना ये वर्क करता है, मैंने खुद पिछली बार जब वोट डाला था तो मेरे सामने भी लिखा आ गया था कि हाँ ऐसे आपने इसको वोट डाला है, तो ये सही चीज़ है मतलब। उसी तरह से अगर हम बात करें कि क्या क्या ईवीएम्स के रिगार्डिंग कुछ जुडिशरी ने कुछ बोला है, बिल्कुल देखो एक PUCL versus Union of India case हुआ था, People Union for Civil Liberties versus Union of India. यहाँ पर नोटा ऑप्शन को इंक्लूड किया गया था कि अगर मान लो आपको किसी को नहीं पसंद वोट करना तो आप मत करो, मतलब वहां पे नोटा को वोट करके आ जाओ, ताकि आप अपना एक तरह से ये दिखा पाओ कि यार इतने सारे आपने कैंडिडेट खड़े करे, हमें कोई भी पसंद नहीं आया। उसी तरह से Subramanian Swamy versus Election Commission of India 2013 का केस हुआ। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पेपर ट्रायल एक रिक्वायरमेंट है फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की, एंड वहीं से ही वीवीपैट का इंट्रोडक्शन हमें देखने को मिलता है। साथ ही साथ N Chandrababu Naidu versus Union of India 2019 का केस था, यहाँ पर बोला गया कि 5 वीवीपैट पर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी उनको यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा मैनुअली, ताकि ये देखा जा पाए कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही, ठीक है ना। तो ये चीजें हमें पता होनी चाहिए। इनफैक्ट ना लास्ट सैटरडे को मैंने आपको एक होमवर्क भी दिया था, इसका अगर आप आंसर करने की कोशिश करो ना, जैसे पहला स्टेटमेंट देखें कि ईसीआई क्या करता है, इलेक्शंस को एडमिनिस्टर करता है, ठीक है, to president of India, yes correct. Governor of states, अरे नहीं, गवर्नर ऑफ स्टेट्स तो डायरेक्टली आप अपॉइंट करते हो, इनको इलेक्ट थोड़ी करते हो। तो ईसीआई क्या करता है सर, ईसीआई आपका, आपका लोकसभा, आपका राज्यसभा, आपका लेजिस्लेटिव असेंबलीज हो गया, और साथ ही साथ आपका जो प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शंस को एडमिनिस्टर करता है। तो पहला आपका इस वजह से गलत हो जाएगा गवर्नर की वजह से। दूसरे की अगर मैं बात करूं तो ईवीएम के दो यूनिट्स होते हैं, कंट्रोल यूनिट और बैलेट यूनिट, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। तो सही आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर बी 2 ओनली। इसका एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पे लिख भी दिया है। तो आज का होमवर्क क्या रहेगा, ये रहा आपका आज का होमवर्क। इनका आंसर मुझे आप कमेंट्स में बताओगे आपके हिसाब से इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। लास्ट सैटरडे होमवर्क दिया था उसका आंसर देख लेते हैं। बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस फॉर पीस की बात करें तो क्या इसके हेडक्वार्टर नेपाल के अंदर है? The answer is false. ये आपको मंगोलिया के अंदर देखने को मिलेंगे। उलान बटार मैंने आपके साथ डिस्कस भी किया था, वहां एक मोनेस्ट्री भी थी, ठीक है। मोजू की बात करें, यहाँ पर ट्रेडिशनल बुफेलो फाइट है जो कि integral Bihu celebration of Assam का पार्ट है, that is indeed correct. Statue of social justice क्या है, सरदार वल्लभ भाई पटेल के लिए? अरे नहीं, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की हमने यहाँ पे बात करी थी, वो तो स्टैचू ऑफ यूनिटी था ना इनका नाम तो, ठीक है। तो ये थर्ड स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। और क्या आज का होमवर्क रहेगा, एक ये होमवर्क है आपका क्वेश्चन नंबर 1 जो आप मुझे कमेंट से बताओगे। दूसरा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के रिगार्डिंग भी होमवर्क है, हमने डिस्कस कर लिया है, बस आपको पता होना चाहिए। ये फर्स्ट स्टेटमेंट देख लो, कोशिश करना आपके हिसाब से क्या ठीक है गलत है ये सोचना बस, बाकी तो हमें पता ही है। एक सैटरडे जो और होमवर्क दिया था, पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये किस स्टेट का फेस्टिवल है? द आंसर इज ये अरुणाचल प्रदेश। देखो दरअसल में ना इस जो मैं बात कर रहा हूँ पक्के टाइगर रिजर्व की, ये आपको अरुणाचल प्रदेश के अंदर देखने को मिलता है। यहाँ पर ना एक नाइशी कम्युनिटी आपको देखने को मिल जाती है जो कि एक लार्जेस्ट ट्राइबल ग्रुप है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। इनके द्वारा हॉर्नबिल्स को कंजर्व करने के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले किया गया, मतलब काफी इंपॉर्टेंट ये रोल प्ले करते हैं। तो इस तरह से पहला ये जो फेस्टिवल था ये 2015 में इस तरह से मनाया गया। इसी तरह से अब हम हर साल इस पर्टिकुलर फेस्टिवल को देखते हैं। तो ये स्टेट फेस्टिवल किसका है, अरुणाचल प्रदेश का। तो इसका आपको इंपैक्ट यहाँ पे पता होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पे जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को आप भी बेहतर बना सकते हो। तो दोस्तों keep working hard, good bye and good luck.